हे गाइस, क्या आप लोगों का नाम भी किसी दूसरे व्यक्ति ने ट्रू कॉलर पर कुछ और सेट कर दिया है, जिसके बाद से अगर कोई भी व्यक्ति आपके नंबर को सर्च करता है तो कुछ उटपटांग सा नाम दिखाई देता है। लेकिन अगर वो आप लोगों को पसंद नहीं है और आप लोग चाहते हैं कि अपने ट्रू कॉलर का नाम आप लोग चेंज कर पाएँ, चाहे वो किसी और ने सेट किया हो या फिर आपने खुद ने ही सेट किया हो, तो आप किस तरीके से हम लोग ट्रू कॉलर पर अपना नाम चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए जो है आप लोगों को सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर ट्रू कॉलर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ट्रू कॉलर को ओपन करने पर राइट साइड में ऊपर की ओर आप थ्री डॉट्स देख सकते हैं, आपको सिंपली इसे क्लिक करना है और आपको यहाँ से चले जाना है सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में जाने के बाद में यहाँ पर आप लोगों के सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है प्राइवेसी सेंटर में। प्राइवेसी सेंटर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए ज़रा मैनेज माई डाटा वाले सेक्शन में थर्ड नंबर पर आप लोगों को रिस्ट्रिक्ट प्रोसेसिंग माई डेटा का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। अब इसमें आप लोगों को बताया गया दोस्तों कि अगर आप लोग अपने डेटा की प्रोसेसिंग को रिस्ट्रिक्ट करते हैं तो आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाएगा, जिससे आपकी प्रोफाइल का रखा सारा डाटा डिलीट हो जाएगा, यानी कि आपका नाम, आपकी जो ईमेल आईडी या डेट ऑफ बर्थ आपने जो कुछ भी इसकी प्रोफाइल क्रिएट करते टाइम पे दी थी वो सब कुछ यहाँ पर डिलीट हो जाएगी। और हम यही चाहते हैं ताकि हम लोग यहाँ से जो है एक नई प्रोफाइल को क्रिएट कर पाएँ। तो मैंने इसे जो है यहाँ पर सिंपली यस कर दिया है। यस करने के बाद में दोस्तों आप लोग देखिएगा ज़रा कि यहाँ पर आगे क्या होता है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे कि आप लोगों के सामने जो है ट्रू कॉलर का फिर से इंस्टॉलेशन होगा, यानी कि आप लोगों को यहाँ से फिर से एक प्रोफाइल क्रिएट करना होगी। तो मैंने यहाँ पर सिंपली गेट स्टार्टेड पर क्लिक किया और इसके बाद में जो है मैंने यहाँ पर जो है उसे सेलेक्ट कर दिया है। एंड then select करने के बाद में आप लोगों को जो है इसे सेट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अपना नंबर एंटर करना होगा जिसकी प्रोफाइल का नाम आप लोग चेंज करना चाहते हैं। एंड then इसके बाद में सिंपली आप लोगों को कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब आप लोगों के द्वारा एंटर किए गए नंबर पर आप लोगों को जो है एक ओटीपी आएगा, वो आप लोगों को यहाँ पर डाल करके कंफर्म करना होगा। मैं यहाँ पर अभी फ़िलहाल में एग्री एंड कंटिन्यू कर देता हूँ। ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है मेरे नंबर पर कॉल आएगा और ये उसे जो है वेरीफाई कर लेगा। और आप देख सकते हैं कि सक्सेस का नोटिफिकेशन मुझे देखने के लिए मिल गया है। अब यहाँ पर आप लोगों को दोस्तों जो है अपनी प्रोफाइल के लिए न्यू नेम को सेट करना होगा। तो आप लोग चाहें तो अपनी गूगल या फेसबुक प्रोफाइल को डायरेक्ट लिंक कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग अपना नाम मैन्युअली टाइप कर दीजिएगा, जिसमें आप लोग अपना नाम जो है अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं अपना नाम जो है यहाँ पर दोस्तों विशाल भाटी ही रखना चाहता हूँ। अगर आप लोग अपने हिसाब से किसी दूसरे नाम को टाइप करना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर टाइप कर दीजिएगा। और साथ ही आप लोग चाहें तो यहाँ से ईमेल भी डाल सकते हैं। अपने सभी तीनों डिटेल्स को डालने के बाद में सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है।
अब आप लोग देख पाएंगे दोस्तों कि यहाँ पर आप लोगों के सामने जो है प्रोफाइल बन करके फिर से रेडी हो जाएगी। लेकिन अब आप लोग जब जो है दोस्तों जा कर के चेक करेंगे तो इंस्टेंटली आप लोगों को Truecaller पर अपना नाम चेंज देखने के लिए नहीं मिलेगा, वो कुछ समय ले लेगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों को प्राइवेसी सेंटर में सबसे लास्ट में इसने नोटिफिकेशन दे दिया था, चेंजेस में take some time to be applied, यानी कि कुछ समय के बाद में जो है दोस्तों यहाँ पर चेंजेस जो है वो अप्लाई होंगे, इसलिए आप लोगों को कुछ समय का वेट करना होगा एंड then उसके बाद ही जो है आप लोगों का प्रोफाइल का name change होगा। सो आई होप गाइस आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को अपनी Truecaller profile का नाम चेंज करना सिखाया है। गाइस अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही आप लोग जो है हमारे इस कैसे करें टेक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा।
Every time you pay your credit.